Hello guys, welcome back to my channel Mahajancreationagebado. रात का बज गया साढ़े आठ और हम पहुंच गए Miramar beach. तो वीडियो में जिनको देख रहे हैं Manohar Parrikar जी, तो इनके लिए एक बड़ा सा म्यूज़ियम बना दिया गया है। तो आज इनके लिए ही ब्लॉग होगा क्योंकि इन्होंने हमारे बीच में अभी नहीं है। तो चलिए इनका ज़िंदगी का फुल स्टोरी आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। तो चलो आगे बढ़े। वीडियो शुरू करने का पहले हम एक ही बात बोलना चाहते हैं, ज़िंदगी में नाम ऐसा करो जो काम बन जाए और काम ऐसा करो जो नाम बन जाए। तो आज का वीडियो इन्हीं के ऊपर होने वाला है जिन्होंने उनका अक्खा लाइफ में ऐसा काम किया है जो हमारा दिल पे जन्मों जन्मों तक सर्च लिस्ट में बने रहेगा। तो तो चलिए गाइस, वीडियो में जितना भी फ़ोटो फुटेज आप लोग देखेंगे, ये जो खेला, दौड़ना, साइकिलिंग, शेफ, खाना बनाना और जितना भी बच्चा लोगों के साथ खेलना, ये सभी कामों में और एक्टिंग में, पॉलिटिक्स में, सभी चीज़ में Manohar Parrikar जी का बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट था। और जितना भी बड़े आदमी लोगों से उन्होंने मिला है, जैसे कि पॉलिटिशियन सब लोगों से, तो इन्होंने गोवा का उन्नति का बारे में बहुत ज़्यादा बात किया है। आज जो हम लोग गोवा इतना सुंदर, इतना खूबसूरत देख पा रहे हैं, उसके पीछे Manohar Parrikar जी का हाथ भी कुछ कम नहीं है। और गाइस, प्रमोद सावंत जी को पॉलिटिक्स में गाइड भी उन्होंने ही किया था और इतना अच्छा जगह में जो प्रमोद सावंत जी आज पहुंच गया है और उनके जैसा ही गोवा में इतना ही अच्छा काम कर रहे हैं, तो उनके पीछे Manohar Parrikar जी का ही हाथ है। तो चलिए उनका जन्म तिथि भी हम लोग जान लेते हैं। उनका जन्म हुआ था नॉर्थ गोवा का मापसा सिटी में तेरह दिसंबर उन्नीस सौ पचपन। गाइस, Manohar Parrikar जी का दो लड़का भी है जिनका नाम है उत्पल पर्रिकर और अभिजीत पर्रिकर। तो Manohar Parrikar जी अचानक यूएस से जब वापस आया दो हज़ार अठारह सत्ताईस अक्टूबर, यहाँ का गवर्नमेंट ने, मतलब गोवान गवर्नमेंट ने अनाउंसमेंट किया था उनका कैंसर हुआ है। पूरा एक साल उन्होंने कैंसर के साथ लड़ाई करने का बाद दो हज़ार उन्नीस सत्रह मार्च इवनिंग संडे को DonaPaula में उनका डेथ हो गया। डेथ टाइम उनका एज था सिक्सटी थ्री। इतना कम उम्र में इतना अच्छा लोग हमारा बीच से चला गया है। ये सिर्फ गोवा के लिए नहीं, पूरा दुनिया के लिए बहुत बहुत मतलब कमियां हो गया है। ऐसा जिन्होंने उना उनका सिक्सटी थ्री इतना कम उम्र में इतना लोगों से मिला है, इतना एक्टर से मिला है, जैसे कि जया बच्चन, अमिताभ बच्चन, सचिन तेंदुलकर और भी बहुत लोगों से उन्होंने मिला है। फिर भी पल भर का उनके अंदर कोई घमंड नहीं था। उन्होंने जब भी गोवा में भी घूमता था, आम आदमी का तरह घूमता था। आप लोग फ़ोटो में भी देखा है उन्होंने कैसे लोगों के साथ कबड्डी खेल रहे हैं, साइकिलिंग कर रहे हैं, बिना बॉडीगार्ड का ही उन्होंने घूमता था। और जिन्होंने ये 63 लाइफ के अंदर पद्म भूषण अवार्ड भी मिल चुका है। तो गाइस इसके अंदर उनके लिए इतना सुंदर म्यूज़ियम इसलिए बनाया गया है जो आगे जन्मों तक भी हम लोग इनके बारे में और भी अच्छे से पढ़ाई करें और जान सके। तो जब मुझे पता चला Manohar Parrikar जी पद्म भूषण अवार्ड मिला है, तो फर्स्ट दिन मैं गई थी, रात को 10 बज गया था, तो ये बंद हो गया था। मुझे दूसरा दिन फिर से जाना पड़ा और ये पूरा पढ़ाई करके आज का वीडियो मैं बना रही हूँ। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं उन्होंने एक आम मतलब साधारण आदमी के जैसा हर जगह में कप में चाय पी रहे, समुंदर के सामने चाय पी रहे, सब सेलिब्रिटी लोगों से मिला है। ऐसा लगता ही नहीं है जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं एक मुस्कान के साथ खड़े हैं, वैसा ही है। ऐसा लगता है सच में उन्होंने जिंदा है। ये मूर्ति के सामने मैं जब रुक के वीडियो बना रही थी तो मुझे बहुत ज़्यादा बदनसीब फील हुआ। ऐसा लग रहा था 2019 17 मार्च को उन्होंने चला गया दुनिया छोड़ के, और मैं यहाँ गोवा आई थी 20 मार्च को 2020। तो मेरा सच में बहुत ज़्यादा बदनसीब था, तो इसीलिए शायद इनसे मिल नहीं पाई। तो चलिए वीडियो में आगे बात कर लेते हैं। इनका नाम पे Manohar Parrikar जी का नाम पे एक स्टेडियम भी है जो मड़गांव में है, और Manohar Parrikar जी का नाम पे एक कॉलेज भी है जो टलीगांव में है, और एक एयरपोर्ट भी है जो नॉर्थ गोवा पेरिम साइड में है, मनोहर इंटरनेशनल एयरपोर्ट, जो प्रमोद सावंत जी ने 11 दिसंबर को ओपन कर दिया है। और मनोहर जी का नाम पे 2023 का जो बच्चा लोग अच्छा पढ़ाई करके आगे बढ़ेगा वो लोग के लिए स्कॉलरशिप भी है। तो चलिए आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा प्लीज़ कमेंट में बता दीजिए, और एक लाइक सब्सक्राइब करके मेरा चैनल का मोटिवेशन और मेरा मोटिवेशन बढ़ा दीजिए। बाकी मुझे कुछ नहीं चाहिए, मुझे ये जो वीडियो करके आज का जो वीडियो वो इमोशनल इतना ज़्यादा अटैचमेंट हो गया, मेरा खुद का आँख से इतना रोना आ गया, मैं मैं क्या ही बोलूँ, मुझे बोलना बंद हो गया है। तो चलिए गाइस आज का वीडियो इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक मेरा वीडियो को अच्छा लगा तो लाइक करो। Bye bye, tata, till end.